Hello everyone, welcome to our YouTube channel J K latest info. तो जैसे कि आपको कहा था, हम आपको एक बार ओवरव्यू करवा देंगे बी एस एफ या सी I S F के एग्ज़ाम की बात करूँ जो अठारह तारीख को आपका एग्ज़ाम होने जा रहा है। आज हम क्या करेंगे, जिसको पार्ट वन लेके आ रहे हैं, मतलब आज की वीडियो में हम सिर्फ जनरल जो इंटेलिजेंस वाला टॉपिक है वो हम डिस्कस करेंगे, जैसे आप reasoning वाला सेक्शन भी कह सकते हो, हम वो टॉपिक आज हम कवर करेंगे। देखो इसका मतलब क्या है, ये ओवरव्यू का मतलब ये नहीं है कि आज के इस एक दिन में आपको पूरा मैं कोर्स करवा दूंगा, वो पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पर ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बेनिफिशियल रहने वाली है, उन स्टूडेंट्स को बेनिफिट देगी जिनको पता नहीं है कि हाँ reasoning का सेक्शन रहता कैसे है, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे तो आएंगे किस पैटर्न के, तो वो चीज़ उनके लिए बेनिफिशियल रहेगी। और साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगा आप दो से तीन दिन में कैसे इस जो अगर हम बात करें reasoning का सेक्शन है इसे कवर भी कैसे कर सकते हो। बट सबसे पहले चीज़ ये रहती है कि आपको पता होना चाहिए कि पेपर का लेवल क्या रहने वाला है, किस तरह के पेपर सेट होंगे और क्या उन चीज़ों को आप कवर कर सकते हो। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे आपको सब कुछ समझ आता जाएगा। इतना क्लियर हो गया। और आपको बताऊंगा सबसे इजी सेक्शन जो रहता है वो reasoning का ही रहता है। और आपको बताऊंगा इन तीन दिनों में, तीन से चार दिनों में आप मैक्सिमम सिलेबस reasoning का कैसे कवर कर सकते हो। आपको पता है ट्वेंटी फाइव मार्क्स का ये आने वाला है। और जिस तरह के क्वेश्चंस आज की वीडियो में आपको करवाऊंगा ना, ऐसा नहीं बोलूँगा कि पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चंस इसी तरह के आएंगे, बट हाँ पच्चीस में से मान के चलो अठारह, उन्नीस, बीस तक की रेंज तक के क्वेश्चंस सेम टू सेम इसी पैटर्न के आपको देखने को मिल जाएंगे। इतना क्लियर हो गया। और बाकी जो चीज़ें बोलूँगा ना वो भी कवर कर लोगे तो सारे के सारे क्वेश्चंस आपको समझ आ जाएंगे। स्टार्ट करेंगे वीडियो को, उससे पहले आपको बताना चाहूँगा, चलो वो चीज़ें बाद में बताऊँगा, पहले हम स्टार्ट करते हैं। कई सारे टॉपिक हैं यहाँ पर, जैसे वन बाय वन क्वेश्चन की हम बात करें। एक क्वेश्चन देखो आपके स्क्रीन में आ गया है। ये जो क्वेश्चंस होते हैं ना, इन्हें बोलते हैं कोडिंग डिकोडिंग वाले क्वेश्चंस। ये कैसे क्वेश्चंस होते हैं? कोडिंग डिकोडिंग वाले। आपके सामने कोडिंग वगैरह रहती है, आपने इसको डिकोड करना होता है। जैसे क्वेश्चन की बात करें, कहा गया है आपके सामने स्क्रीन में है, कहा गया हॉर्स की बात करें उसकी कोडिंग किसी तरह से की गई है। अगर हॉर्स की कोडिंग है हमारे पास, हम यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे हॉर्स लिखा गया है, ठीक है, आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा हॉर्स लिखा हुआ है, उसकी कोडिंग कैसे की गई है, I P S और फिर कैसे लिखा गया है टी एफ। हॉर्स की जो कोडिंग है वो इस तरीके से की गई है। इतना आपको क्लियर हो गया। फिर आपसे पूछा गया कि बताओ एप्पल की कोडिंग किस तरह से की जाएगी। आपसे क्या पूछा गया, बताओ एप्पल की कोडिंग किस तरह से की जाएगी। क्वेश्चन क्लियर हो गया। कहा गया था कि हॉर्स जो है इसकी कोडिंग इस तरह से की जाएगी। अगर हम सेम पैटर्न को फॉलो करेंगे तो आपको बताना है कि एप्पल की कोडिंग किस तरह से की जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, आपको पता है ना एच ए बी सी तो सबको आती है, ए बी सी लेके जेड तक आप सभी को आता है ना, ठीक है। एच हमारे पास अल्फाबेट है, एच के बाद कौन सा अल्फाबेट आता है, एच के बाद हमें पता है आई। ओ है, ओ के बाद कौन सा अल्फाबेट आता है, जैसे ए के बाद बी आ रहा है, बी के बाद सी आ रहा है, वैसे ही ओ की बात करें, ओ के बाद कौन सा आता है, ओ के बाद पी आ रहा है। समझ गए पैटर्न कैसा बन रहा है, मतलब अल्फाबेट से एक स्टेप आगे बढ़ रहे हैं। कोडिंग के लिए हम क्या कर रहे हैं, जो भी अल्फाबेट्स गिवन है उनसे एक स्टेप आगे बढ़ रहे हैं।
आर की बात करें, आर से एक स्टेप एक स्टेप आगे जाओगे तो क्या आएगा, एस आ जाएगा। एस से एक स्टेप आगे जाओगे तो टी आ जाएगा। ई से एक स्टेप आगे जाओगे एफ आ जाएगा। समझ गए हो? मतलब आपसे जो भी दिया गया ना ऊपर की तरफ, जो भी आपको वर्ड दिया गया है उसकी कोडिंग आप कैसे कर रहे हो, एक स्टेप आगे जा रहे हो। अगर हम यहाँ पर बात करें, आपको पहला वर्ड ए दिख रहा है, ए वर्ड के बाद कौन सा आएगा, ए लेटर के बाद कौन सा नेक्स्ट लेटर कौन सा आता है, बी आता है ना, इसका मतलब यहाँ पे बी आ जाएगा। पी के बाद कौन सा आता है, पी के बाद क्यू आता है। देखो पूरा सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं होती है, आप पहले दो कर लो कि मेरे को पहले दो में आंसर मिल जाता है। जैसे इस क्वेश्चन की बात करें, देखो एक ही ऑप्शन ऐसा है जो बी से स्टार्ट हो रहा था, एक बी ऑप्शन बी से स्टार्ट हो रहा था और डी ऑप्शन बी से स्टार्ट हो रहा था, ठीक है। तो हमें समझ आ गया, तो आंसर इसका जो है वो या तो ऑप्शन नंबर बी है या तो ऑप्शन नंबर डी है, बट हमें आगे वेरीफाई करना था। हमने सेकंड जो वर्ड था हमारे पास अल्फाबेट था, हमने उसके भी डिकोडिंग की, तो पी के बाद क्यू आ रहा था ना, तो हमने देख लिया क्यू। अब बी और क्यू पहले दो लेटर आपको कौन से ऑप्शन में मिल रहे हैं, वो आपको सिर्फ और सिर्फ डी ऑप्शन में मिल रहे हैं। इसका मतलब डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगर सारा सॉल्व करना स्टार्ट कर दोगे तो टाइम वेस्ट करने वाली बात है, वो सब नहीं करना है। एक से दो या दो से तीन तक अभी आपको जाना पड़ेगा, आपको आंसर मिल जाया करेगा। कई बार पहले स्टेप में ही आपको आंसर मिल जाया करेगा। आपको समझ आ रहा है पैटर्न किस तरह से पहचानना है। यहाँ पर सिर्फ आपको पैटर्न पहचानना होता है और कुछ भी नहीं करना होता है। पैटर्न पहचान लिया, आपका काम खत्म वहाँ पे, क्लियर हो गया। आगे चलते सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। जैसे यहाँ पर कहा गया है क्यू एम बी ओ, इसकी कोडिंग किस तरह से की गई है, इसकी जो कोडिंग की गई है वो प्लान की तरह की गई है, पी एल ए एन, ठीक है। आपको भी वहां पे मिलेगा ना पेन वगैरह, तो आप भी इस तरह से वहां पे कर लेना, ठीक है, इस तरह से लिख देना। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया क्यू एम बी ओ की जो कोडिंग है वो पी एल ए एन की तरह की गई है। आपको बताना है एल ओ पी एक्स, इसकी कोडिंग किस तरह से की जाएगी। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, ये होते हैं हमारे पास अल्फ़ाबेट, ठीक है। ये जो आपको सामने दिख रहा है ना, जैसे एल आपको दिख रहा है, ओ आपको दिख रहा है, ये जो एल है ना ये इसकी फेस वैल्यू है। मतलब इसका फेस कैसे दिखता है, एल की तरह दिखता है ना, तो एल इसकी फेस वैल्यू है। ओ क्या है, इसकी फेस वैल्यू है। पी क्या है, इसकी फेस वैल्यू है, ठीक है। हमें इनके प्लेस वैल्यू पता होना चाहिए। अगर आपको प्लेस वैल्यू पता होगी ना तो कोडिंग डिकोडिंग का कोई भी क्वेश्चन है ना, आप बड़े मजे से कर लोगे, एक कॉन्फिडेंस भी बूस्ट होगा आपका, ठीक है। जैसे एल की बात करें, एल ए बी सी में कौन से नंबर पर आता है, क्या आपको इस चीज़ का पता है? हम बात करें क्यू, ए बी सी में क्यू कौन से नंबर पर आता है। जैसे ए की बात करेंगे तो ए मुझे पता है फर्स्ट नंबर पर आता है। जेड की बात करें मुझे पता है जेड ट्वेंटी सिक्स नंबर पर आता है। ई का मुझे पता है ई फिफ्थ नंबर पर आता है। बी जो है वो ए बी सी में सेकंड नंबर पर आता है। इसी तरीके से अगर आपको इन सभी अल्फ़ाबेट्स की प्लेस वैल्यू पता होगी कि ये कौन से नंबर पर आते हैं, आप बड़े मज़े से कर लोगे क्वेश्चंस को, ठीक है। नहीं होता ना तो कई बार क्या होता है कि, हालांकि आपको बताना चाहूँगा आपका पेपर इतना डिफिकल्ट नहीं सेट होगा, ईजी सेट होगा। बट फिर भी इन चीज़ों की कभी कभी ज़रूरत पड़ती है, तो उन चीज़ों को भी कवर कर लेना। आपको बताऊंगा कैसे। जैसे इस क्वेश्चन की बात करें पहले, तो दोनों तरीके से करते हैं, आपको देखते हैं आपको कौन सा तरीका ठीक लगता है। हम बात करें क्यू, क्यू की कोडिंग की गई है पी, एम की कोडिंग की गई है एल की तरह, ठीक है। तो ये कैसे पहचानोगे किस तरह की कोडिंग की गई है? मुझे पता है क्यू और पी तो साथ साथ आते हैं, पी क्यू ऐसे रहता है। एम और एल की बात करें तो साथ साथ रहते हैं। तो क्यू से पहले वाला अल्फ़ाबेट कौन सा आता है? पहले पी आता है फिर क्यू आता है ना, पहले एल आता है फिर एम आता है। तो मुझे कोडिंग समझ आ गई। बी की कोडिंग ओ ए की गई है, इसका मतलब क्या है, बी से पहले ए आता है। इतना क्लियर हो गया, ये आपको समझ आ रहा होगा। वैसे यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, इसकी जो कोडिंग होगी ना, हमें एक स्टेप पीछे की तरफ जाना पड़ेगा। एल हमारे पास, एल से पहले क्या आता है, एल से पहले के आता है। अब हम देखते हैं ऑप्शंस की तरफ, कौन से कौन सा ऑप्शन हमारा सही हो सकता है। अगर हम ऑप्शन की तरफ जाएं तो देखो एक ही ऑप्शन ऐसा है जो के से स्टार्ट हो रहा है, तो हमें तो आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं थी, हमारा क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म हो गया। इतना क्लियर हो गया। अब कई बार ना, जैसे यहाँ पे तो क्यू पी आसपास थे, एच और आई आसपास थे, आपने पहचान लिया। अगर मान के चलो यहाँ पे क्यू की कोडिंग कोई की होती आपकी जी की तरह, इस तरह से कुछ कोडिंग की गई होती, फिर तो बड़ा डिफिकल्ट बन जाना था ना पैटर्न पहचानना। तो ऐसे केसेस में आपको बता रहा हूँ, ऐसे केसेस में आपको प्लेस वैल्यू का पता होना ज़रूरी है। हालांकि जहाँ तक मुझे लगता है, जो मैंने मॉडल पेपर वगैरह देखा है, कुछ पेपर जो मैंने दूसरे एग्जाम के देखे इस लेवल के, वहाँ पर इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती इन चीज़ों की, बट फिर भी आपको आने चाहिए, आपको मैं रिकमेंड करूँगा अपनी तरफ से। तो यहाँ पे इसकी कोडिंग किस तरह से की गई थी, पी एल एन की तरह की गई थी। तो अगर हम उस लेवल पे चलें तो आपको बताना चाहूँगा, हमें पता है क्यू सेवनटीन्थ नंबर पर आता है, आपने क्यू की जगह सेवनटीन लिख दिया। एम हमें पता है थर्टीन्थ नंबर पर आता है, बी हमें पता है सेकंड नंबर पर आता है, ओ का हमें पता था फिफ्टींथ नंबर पर आता है। इतना क्लियर हो गया। इसकी कोडिंग किस तरीके से की गई है, मुझे पता है पी सिक्सटीन नंबर पर आता है, एल ट्वेल्थ नंबर पर आता है, ए फर्स्ट नंबर पर आता है और एन फोर्टीन नंबर पर आता है। क्लियर हो गया। अब अगर मैं ये अल्फ़ाबेट लिखने के बजाय मेरे सामने क्वेश्चन होता वहाँ पे अल्फ़ाबेट्स लिखे होते, मैं उनको लिखने के जगह उनकी नंबरिंग लिख देता और जो कोडिंग की गई है उसकी भी नंबरिंग लिख देता, तो मुझे पैटर्न समझ आ जाता। सेवनटीन की कोडिंग सिक्सटीन की गई है, थर्टीन की कोडिंग ट्वेल्व की गई है, टू की कोडिंग वन की गई है, फिफ्टीन की कोडिंग फोर्टीन की गई है। नंबर से पहचानना ईजी रहता आगे पीछे वाला। अल्फ़ाबेट्स में कई बार हो जाता है कि यार पी से पहले क्या आता है, फिर कई बार ए बी सी करना पड़ता है, ऐसा कई बार होता है। तो अगर आप वाई वाई से पहले क्या था, कभी कभी कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। अगर ये वर्ड्स लिखे होंगे ना अपने, सॉरी वर्ड्स नहीं, न्यूमेरिकल वैल्यू लिखे होंगे ना, तो बड़े मजे से कर लोगे। तो यहाँ पर आपको पता था ये ट्वेल्थ नंबर पर आता है, इसका मतलब यहाँ पे ऐसा अल्फाबेट है जो इलेवंथ नंबर पर आता होगा और वो हमारे पास के था। क्लियर हो गया। अभी याद कैसे करना है, देखो याद कैसे करना है, एक चीज़ आपको मैं और बता रहा हूँ, जिनको लग रहा है कि हाँ हम इस तरह के क्वेश्चंस कर सकते हैं या आने वाले कुछ और टॉपिक्स आपको करवाऊंगा जहां पर आपको लगेगा हाँ इतना डिफिकल्ट तो है नहीं, हम ये सब कुछ कवर कर सकते हैं, उनको मैं बताऊंगा ज़्यादा डिफिकल्ट काम नहीं है, बड़ा ईजी काम है। हमारे चैनल पर एक प्लेलिस्ट है J K S S B reasoning के नाम से, हालांकि वहाँ पे वीडियोस आपको कई सारी मिलेंगी, अठारह से बीस वीडियोस आपको मिलेंगी, बट मैं आपको बताना चाहूँगा टोटल सिर्फ आठ ही टॉपिक हैं, उन आठ टॉपिक को कवर करवाने में अठारह से बीस वीडियो बनी है। बट आपने सभी के सभी वीडियोज़ नहीं देखनी है, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बोलूँगा आप सभी के सभी वीडियोज़ देखो, बट हाँ एक काम ज़रूर कीजिए, जैसे मैंने आपको बताया ये क्वेश्चन जो है ना कोडिंग डिकोडिंग के, कोडिंग डिकोडिंग के, अब कोडिंग डिकोडिंग पर मैंने तीन से चार वीडियोस बनाई हैं, आप सभी मत देखो, आप सिर्फ पहला पार्ट देखो। मैं आपको कराऊंगा Direction sense वाला टॉपिक। अब Direction sense के तीन से चार पार्ट देखने की जरूरत ही नहीं है, आप सिर्फ पहला वाला पार्ट देखो। समझ गए, जितने भी टॉपिक्स हो गए ना उनका सिर्फ पहला पहला पार्ट देख लो, बड़े मजे से आपका सिलेबस कवर हो जाएगा और उसी लेवल का आपको एग्जाम में भी आएगा। क्लियर हो गया। और बेनिफिट ये रहेगा, अगर आपको ये वाले क्वेश्चन अभी समझ आ रहे हैं ना, जब आप उस सेक्शन में जाओगे, इस प्लेलिस्ट में जाओगे या पहली वीडियो को देखोगे, कोशिश करना कि वो जितने भी क्वेश्चंस आपके सामने आएंगे ना, जितने भी क्वेश्चंस आपके सामने आएंगे, आप उनको बिना समझे, मतलब मेरा आंसर सॉल्व करने से पहले पहले आप खुद से एक रफ पेज वगैरह अपने पास में रखना, खुद से सॉल्व कर लेना, वहाँ से आपको क्लियर भी हो जाएगा। और अगर आपको नहीं क्वेश्चन सॉल्व होगा ना, जब मैं वहाँ पे वीडियो में आपको सॉल्व करवाऊंगा तो आपको थोड़ा कुछ सीखने को मिलेगा, वो चीज़ आपके दिमाग में भी रहेंगी। ये काम ज़रूर करना, उस चीज़ को ना अपनी टेस्ट सीरीज मान के चलना। इतना आपको समझ आ गया। जैसे कोडिंग डिकोडिंग मैंने करवा दिया, इसका पहला पार्ट देखो, जितने भी क्वेश्चंस करवाए होंगे सारे खुद ट्राई करना, सभी खुद सॉल्व करना, नहीं होंगे तो वीडियोस को देखते जाना आगे, ठीक है। और जो ये प्लेस वैल्यू को मैंने बताया ना, ये इतने नंबर पर आता है, ये इतने नंबर पर आता है, इसको याद करने की ट्रिक भी बता चुका हूँ पहले पार्ट में, तो जाके वीडियो जरूर देखना, आपके काम आने वाली है। एग्जाम में जाके टाइम आपके पास लिमिटेड है, आपको पता है, वहाँ पे जाके ये नहीं करना कि ए बी सी लिखना है, उसके आगे उसकी नंबरिंग वगैरह लिख देनी है, वो काम बिल्कुल नहीं करना है। आपने इन चीज़ों को याद करना है। अगर देखो मैं आपको सीरियसली बोलना चाहूँगा, आपको अच्छा लगे बुरा लगे, अगर आप अभी वीडियो देखना स्टार्ट कर रहे हो, आज से वीडियो देखना स्टार्ट कर रहे हो, आपका परसों एग्जाम है, मतलब आप अभी पढ़ना स्टार्ट कर रहे हो ना, इसका मतलब आप इससे पहले बिल्कुल भी सीरियस नहीं थे, या कोई कोई और भी रीज़न भी हो सकता है, जो भी है, बट आपके पास अभी दो से तीन दिनों का टाइम अगर आपके पास बचा है तो आपको सीरियस रहना है। चाहे इन तीन से चार दिनों में आप चाहे चार घंटे सोना स्टार्ट करो, चाहे तीन घंटे सोना स्टार्ट करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई बीमार नहीं होता। मैं बड़ा बार हुआ ऐसा हुआ कि मैं चार घंटे सिर्फ सोया हूँ, सिर्फ तीन घंटे सो जाओ, चार घंटे सो जाओ, बाकी पूरा टाइम जितना यूटिलाइज कर सकते हो ना पढ़ने में लगा दो। इन तीन चार दिनों की मेहनत बड़े काम आने वाली है आपकी। इतना क्लियर हो गया, ये सारी चीज़ें कवर हो गई, कैसे करना होता है इन क्वेश्चंस को। कुछ और क्वेश्चंस कर लेते हैं कोडिंग डिकोडिंग की। जैसे हम यहाँ पर बात करें, चलिए देखो यहाँ पर क्या कहा गया है, वन टू थ्री फोर। अब इसकी कोडिंग की गई है, वन टू थ्री फोर की कोडिंग किस तरह से की गई है, वन टू थ्री फोर की कोडिंग की गई है ए बी सी और डी, इस तरह से वन टू थ्री फोर की कोडिंग की गई है। आपसे पूछा था बताओ four three two one, four three two one की कोडिंग किस तरह से की जाएगी। अब ये डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, दो तरीके से कर सकते हो ऐसे क्वेश्चंस को। एक तो ये है कि आपको पता है वन जो है, वन जो है वो ए की प्लेस वैल्यू है, ए की place value A first number पर आता है, बी आपके पास सेकंड नंबर पर आता है, तो आप सभी को पता था। सी की बात करें, सी थर्ड नंबर पर आता है, डी फोर्थ नंबर पर आता है, इस तरह से कोडिंग की गई है। क्लियर हो गया ना, ए फर्स्ट नंबर पे, बी सेकंड नंबर पे, सी थर्ड नंबर पे, डी फोर्थ नंबर पे। तो वैसे आप बता सकते थे फोर्थ नंबर पे क्या आता है, फोर्थ नंबर पे डी आता है, मुझे यहाँ पे डी लिखना पड़ेगा। थर्ड नंबर पे क्या आता है, सी आता है, मुझे यहाँ पे सी लिखना पड़ेगा। सेकंड नंबर पे क्या आता है, बी आता है, मुझे यहाँ पे बी लिखना पड़ेगा। फर्स्ट नंबर पे ए लिखना पड़ेगा। एक तो ऐसे कर सकते थे। दूसरा, अगर मान के चलो आपको नहीं आती प्लेस वैल्यू वगैरह याद कोई, मतलब यहाँ पे एक्स वाई टी वी इस तरह से अगर क्वेश्चन होता तो आप क्या करते हैं, आपने क्या करना था, आपने देखा यहाँ पे डी है और यहाँ पे भी सेम टू सेम डी चीज़ आ चुकी है, यहाँ पर सी है, यहाँ पे भी सेम टू सेम सी है, यहाँ पर बी है, यहाँ पे भी सेम टू सेम बी है, यहाँ पर ए है, यहाँ पे भी सेम टू सेम ए है। तो आपने देखा डी की वैल्यू क्या है फोर, तो डी के साथ आप फोर लिख देते हैं, जहाँ पर भी फोर आप डी लिख देते हैं। क्लियर हो गया। सी की प्लेस, सी की जो कोडिंग थी थ्री थी, जहाँ पर भी थ्री आए उसके साथ सी लिख दो। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल लेके बताऊँ तो मान के चलो आपको क्वेश्चन गिवन था, वहाँ पे गिवन है सी एक्स और वाई। सी एक्स वाई की जो कोडिंग है वो की गई है ट्वेंटी फाइव, फोर्टीन और टू कोडिंग की गई है। इस तरह से आपको कहा गया कि सी एक्स वाई की कोडिंग इस तरह से की गई है। तो आप बताइए कि एक्स वाई सी की कोडिंग किस तरह से की जाएगी। अब यहाँ पे तो कई बार पैटर्न पहचानने को नहीं मिलता, तो आप क्या करोगे, आपको पता है एक्स की कोडिंग फोर्टीन की गई है तो जहाँ पर एक्स है फोर्टीन लिख दो। ये कब करना है, जब सेम टू सेम जितने भी वर्ड्स हैं ना वो सारे के सारे सेम टू सेम आपसे पूछे गए हैं, बस आगे पीछे करके पूछे गए हैं, तब इस चीज़ को फॉलो करना। सी की कोडिंग ट्वेंटी फाइव की गई थी ना, और सी की जगह ट्वेंटी फाइव लिख दो। वाई की कोडिंग टू की गई है, वाई की जगह टू लिख दो। इतना क्लियर हो गया। ये कंसेप्ट कब फॉलो करना है, जब जो भी आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है सेम टू सेम वैसे ही वर्ड्स आपसे पूछ लिए जाएं, जो कोई हिंट दी गई है उन्हें सेम टू सेम वर्ड से आपसे पूछा गया, बस आगे पीछे कर दिया है, तब इस पैटर्न को फॉलो करना है। मुझे उम्मीद है आपको ये सब भी समझ आ रहा होगा, नहीं समझ आ रहा तो आपको फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, Jkssb की reasoning की प्लेलिस्ट है चैनल पे आप जाओगे ना, ऊपर कई सारे सेक्शन मिलेंगे आपको, home, videos, playlist, community, about section, इस तरह से मिलेंगे। प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाना, वहाँ पे Jkssb reasoning की प्लेलिस्ट होगी, मतलब पूरे सीक्वेंस में वीडियोज हैं। कोडिंग डिकोडिंग का पहले फर्स्ट वाला पार्ट देखना। जैसे एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे कोडिंग डिकोडिंग होता है, सीरीज होता है, इसमें कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं, क्लासिफिकेशन वगैरह हो गया। तो ये ना आराम से करना, अच्छे से करना, थोड़ा दिमाग लगाना, मतलब पैनिक वगैरह बिल्कुल नहीं होना इस तरह के क्वेश्चंस में। बड़े मजे से ना थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, दो तीन दिन का टाइम आपके पास है, reasoning में बड़े मजे से नंबर ले सकते हो। और आपको बताना चाहूँगा एक काम और कर लेना, जब मैं आपको हाँ, जल्दी आपको इंग्लिश का भी करवाने वाला हूँ ओवरव्यू, इंग्लिश में कैसे क्वेश्चंस आएंगे, तो इंग्लिश की प्लेलिस्ट में ना ज़्यादा वीडियोस नहीं है, बट आप पता क्या देखना, आप सिर्फ और सिर्फ वहाँ पर एक प्लेलिस्ट वीडियो रहेगी आर्टिकल्स वाली, एक आप आर्टिकल्स वाली वीडियो कवर कर लेना, एक प्रीपोजिशन वाली वीडियो कवर कर लेना, एक वर्ब वाली वीडियो कवर कर लेना। सिर्फ ये तीन वीडियोस देख लोगे ना तो काफ़ी क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे इंग्लिश सेक्शन के। इतना क्लियर हो गया। बाकी ओवरव्यू तो आपको करवाऊंगा ही करवाऊंगा। जैसे एक क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पे पूछा गया था, यहाँ पर दिया गया था आर, फिर यू, फिर एक्स, फिर उसके बाद दिया गया है ए, फिर दिया गया है डी, और फिर पूछा गया बताओ क्या आएगा। ऑप्शंस कई सारे हैं, एक ऑप्शन में कहा गया है एफ, एक में कहा गया है जी, सी ऑप्शन में कहा गया था एच और डी ऑप्शन में कहा गया था आई। तो यहाँ पर आपको बताना है यहाँ पर क्या आएगा। अब यहाँ पे पैटर्न को पहचानना जरूरी है, पहले आर है, फिर यू, फिर एक्स, फिर ए, फिर डी। अब देखो आर है ना, आर के बाद क्या है एस और टी, मतलब दो अल्फाबेट्स छोड़ दो फिर आपके पास यू आ रहा है, यू के बाद क्या है वी और डब्ल्यू छोड़ दो एक्स आ रहा है, वाई और जेड छोड़ दो ए आ रहा है, बी और सी छोड़ दो डी आ रहा है। अब क्या करना पड़ेगा, ई और एफ छोड़ दो तो जी आ जाएगा। इसका मतलब करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर आपके पास जी वाला हो जाएगा। आपको दिख रहा होगा, आपको समझ आ रहा होगा, इतना क्लियर हो गया, यहाँ पे डाउट नहीं रहा होगा, इसका आंसर जी आ गया। और कैसे कर सकते थे, अगर प्लेस वैल्यू आप इनकी लिखते, आर एटीन्थ नंबर पर आता है, you twenty first number पे आता है, एक्स ट्वेंटी फोर नंबर पे आता है, ए फर्स्ट नंबर पे आता है, डी फोर्थ नंबर पे आता है, ठीक है। अठारह से इक्कीस गए, इक्कीस से चौबीस, तीन दिन का गैप बढ़ा रहे हो, चौबीस से सत्ताईस पे गए ना, ए को आप फर्स्ट भी बोल सकते हो, ए को ट्वेंटी सेवन भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो फिर एक से लेकर चार की तरफ गए, तीन ऐड किया, चार से सात की तरफ जाना था तो सेवन नंबर पे जी आता है। जैसे आपको ठीक लगता है वैसे करना, बट मैं रिकमेंड करूंगा जो प्लेस वैल्यू है ना ये याद कर लेना, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन और है, जैसा अब कराऊंगा ना ऐसे क्वेश्चन आने के ज़्यादा चांसेस आपके एग्जाम में, ठीक है, इसको ध्यान से समझना। कहा गया thanks, T H A N K S, thanks जो है इसकी कोडिंग किस तरीके से की गई है, इसकी कोडिंग की गई है एस के फिर एन फिर टी फिर एच ए, इस तरह से कोडिंग की गई है thanks की। क्लियर हो गया, thanks की कोडिंग इस तरीके से की गई है। तो आपको बताना था कि स्टूपिड की कोडिंग किस तरह से की जाएगी, आपको बताना था स्टूपिड की कोडिंग जो है वो किस तरह से की जाएगी। हालांकि इसके ऑप्शंस की हेल्प से करते ना तो ये क्वेश्चन बड़े जल्दी हो जाना था। आपको यहाँ पे मैं ऑप्शंस नहीं दिखाऊंगा, इसको पूरा सॉल्व करेंगे ताकि आपको किसी तरह की डिफिकल्टी ना हो। यहाँ पर देखो क्या है, T H A N K S, और यहाँ पर देखोगे ना यहाँ पर भी T H A N K S देखने को मिल रहा है, मतलब इन्हीं वर्ड्स को आगे पीछे शफल किया हुआ है। तो ऐसे क्वेश्चन पे क्या करना होता है, आपने बस पैटर्न पहचानना है, इसको भी उसी तरह से फॉलो करना है। जैसे thanks की बात करें, हमें दिख रहा है यहाँ पे टी एच ए है, मुझे दिखा यहाँ पे टी एच ए है, और यहाँ पर भी टी एच ए मुझे दिख गया है। मतलब जो पहले वाले तीन वर्ड थे ना वो लास्ट में एज it is लिख दिए हैं, जो पहले वाले तीन वर्ड थे वो लास्ट में एज it is लिख दिए, तो हम भी यही करेंगे। तो यहाँ पर पहले वाले तीन वर्ड हैं वो लास्ट में एज it is लिख देंगे, तो यहाँ पर एस टी और यू आ जाएगा। और जो ऑप्शन थे ना वहाँ पर एक ही क्वेश्चन ऐसा था जहाँ पे लास्ट में एस टी यू था और आपका आंसर वहीं पर ठीक हो गया था, आगे जाने की जरूरत ही नहीं थी। बट हम इसको पूरा कर रहे थे, पूरा कैसे करना है, इतना क्लियर हो गया। इसका तो कोडिंग हमने पहचान ली। अब ये एन के एस की कोडिंग की कैसे गई है, अब यहाँ पर हमने देखा जो लास्ट वर्ड था वो फर्स्ट नंबर पे आ गया है, जो सेकंड लास्ट था वो सेकंड नंबर पे आ गया है, थर्ड लास्ट था थर्ड नंबर पे आ गया है। यहाँ पे भी फॉलो करते हैं, जो लास्ट था वो फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा, जो सेकंड लास्ट था वो सेकंड नंबर पे आ जाएगा, जो थर्ड लास्ट था आपके पास वो थर्ड नंबर पे आ जाएगा। तो D I P S T U जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मुझे उम्मीद है ये वाला क्वेश्चन भी आपको समझ आया होगा, यहाँ पे भी किसी तरह का डाउट आपको नहीं रहा होगा। अब देखिए ये हमने कुछ कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन हमने डिस्कस किए, आपको पैटर्न समझ आ रहा होगा किस किस तरह के यहाँ पे क्वेश्चंस वगैरह पैटर्न वगैरह बनते हैं, ठीक है।
और जिनको पहले से इन सभी चीज़ों को पता था, जो पहले से मतलब हाँ इन चीज़ों में था कि हाँ इनमें अच्छा होल्ड है, मैं आराम से कर सकता हूँ, यहाँ से कुछ नहीं मिला मेरे को, तो मैं आपको बताना चाहूँगा वो क्या करना, जिन स्टूडेंट्स को ये सारे क्वेश्चन पहले से आते थे और जल्दी कर पा रहे हैं, वो Jkssb की reasoning की प्लेलिस्ट में जाना, वहाँ पे कोडिंग डिकोडिंग के जितने भी पार्ट्स हैं ना वो सारे सॉल्व करना, ठीक है, वो सारे के सारे सॉल्व कर लो, पेपर बड़े मजे से आपका सॉल्व हो जाएगा। आगे चलते हैं, अब हम चलते हैं इंसर्टिंग the missing character वाले टॉपिक की तरफ। यहाँ पर क्या होता है, क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में है क्वेश्चन, देखिए यहाँ पर क्या है, आपके सामने स्क्रीन में क्या रहेगा, एक बॉक्स रहेगा, वहां पे कई सारे नंबर रहेंगे, एक आपके पास ना खाली जगह रहेगी, उस खाली जगह को फिल करना होगा, ब्लैंक स्पेस को आपको फिल करना होगा पैटर्न पहचान के। वहां पर आपको बताना होगा क्या होगा, पैटर्न कई तरह के बन सकते हैं, बिल्कुल बेसिक लेवल से चलेंगे और एक थोड़ा सा हटके लेवल का क्वेश्चन करवाऊंगा, बस कंसेप्ट वही रहने वाला है। जैसे मैं बात करें, क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में है, यहाँ पर क्या कहा गया, देखो कैसे बना हुआ है, बॉक्स बना हुआ है, वहाँ पे फोर वन फोर इस तरह से पहले लिखा हुआ है। फिर दूसरी तरफ बात करें तो टेन सेवन और हमारे पास फाइव है, फिर यहाँ पर पता नहीं क्या आएगा, यहाँ पर एट है और यहाँ पर नाइन है, इसी तरह का बना हुआ है। अब यहाँ पे पैटर्न कैसे पहचानेंगे, कैसे इसको करना है, देखिए हमें पता है पैटर्न देखने को मिल रहा है ना, फोर प्लस फाइव करेंगे तो नाइन बन जाएगा, वन प्लस सेवन करेंगे तो एट बन जाएगा, तो यहाँ पर भी तो वही करेंगे, फोर प्लस टेन करेंगे तो क्या बन जाएगा, फोर्टीन बन जाएगा। ऐसा आपको कहाँ पे देखने को मिल रहा है, ऐसा आपको ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है। आगे चलते हैं, आगे कैसे दिया हुआ है देखो, यहाँ पर एट, यहाँ पर नाइन, यहाँ पे सेवनटीन दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं, टेन, यहाँ पर पता नहीं क्या आएगा, यहाँ पर नाइनटीन दिया हुआ है। आगे बात कर लेते हैं, टू एट और टेन है, टू है, एट है और टेन है। अब यहाँ पर बताना था यहाँ पर क्या होगा। अब देखते हैं एट और टेन, टू नहीं, इन दोनों का डिफरेंस टू आ रहा है, बिल्कुल ठीक है। नाइनटीन और सेवेंटी का डिफरेंस टेन आ रहा है, ये तो गलत हो गया, ये पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा। और क्या फॉलो हो सकता है, हम देख रहे हैं एट प्लस नाइन सेवनटीन के बराबर होता है, बिल्कुल होता है। टू और एट टेन के बराबर होता है, बिल्कुल होता है। यानी कि यहाँ पर एक ऐसा नंबर आएगा, टेन में एक ऐसी चीज़ ऐड करूँगा तो नाइनटीन आना चाहिए। यहाँ पर अगर मैं नाइन ऐड कर दूँ तो टेन और नाइन नाइनटीन हो जाएगा ना। पहले दो को ऐड करने पे तीसरा आ रहा है, पहले दो को ऐड करने पे तीसरा आ रहा है, पहले दो को ऐड करने पे तीसरा आ रहा है। तो यहाँ पे एक ऐसा नंबर चाहिए था ना जिसको मैं टेन में जब ऐड करूँगा तो नाइनटीन आ जाएगा, तो मुझे नाइन ऐड करना था। क्लियर हो गया। ये होते हैं इंसर्टिंग the missing character वाले, ये बिल्कुल बेसिक लेवल के आपको करवाएं, बस आपको पैटर्न पहचानना होता है, ठीक है। चलो एक ये वाला लेवल है, एक बार थोड़ा से ब्रेक लगाना और इसको करने की कोशिश करना कैसे करना है। यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है, थर्टीन दिया हुआ है, फिर आपको फिफ्टीन दिया हुआ है यहाँ पर, फिर आपको यहाँ पे ट्वेल्व दिया हुआ है, ठीक है, फिर यहाँ पे टू दिया हुआ है, यहाँ पे फोर दिया हुआ है और यहाँ पे फाइव दिया हुआ है। फिर नीचे की तरफ आते हैं, ये फोर दिया हुआ है, यहाँ पे फाइव दिया हुआ है, यहाँ पे एट दिया हुआ है। और नीचे की तरफ आते हैं, थर्टी है, सिक्सटी फाइव है। नेक्स्ट नंबर आपको बताना था यहाँ पर क्या होगा। चलिए एक बार इसको ट्राई कीजिए, यहाँ पर क्या आ सकता है, पैटर्न पहचानने की कोशिश कीजिए, वीडियो को पॉज करो और ट्राई करो इसको, ठीक है। ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन में है ना, है आपके सामने स्क्रीन में सिक्सटी फोर। अगर नहीं है ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन में तो आपको बताता हूँ। ऑप्शन ए में दिया गया सिक्सटी फोर, ऑप्शन बी में दिया गया सिक्सटी नाइन, सी में दिया हुआ सिक्सटी फाइव और ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ सिक्सटी एट। वीडियो को पॉज करो और ट्राई करो इसको। अब अब मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है।
देखो यहाँ पे मुझे पता ना, इसलिए जल्दी आपको बता रहा हूँ कैसे पैटर्न फॉलो यहाँ पर हो रहा है। अगर मैं क्या करूँगा, थर्टीन को टू से मल्टीप्लाई करूँगा, मुझे पता ट्वेंटी सिक्स आता है, और इस ट्वेंटी सिक्स में प्लस फोर ऐड करूँगा थर्टी आ जाएगा। मतलब पहले दो नंबर को मल्टीप्लाई किया, तीसरे को ऐड कर दिया। फिफ्टीन को फोर से मल्टीप्लाई किया सिक्सटी, सिक्सटी में फाइव ऐड कर दिया सिक्सटी फाइव। ट्वेल्व को फाइव से मल्टीप्लाई करूँगा सिक्सटी, सिक्सटी में एट ऐड करूँगा सिक्सटी एट, यहाँ पे सिक्सटी एट आ जाना चाहिए और सिक्सटी एट आपको ऑप्शन नंबर डी में मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। मुझे उम्मीद आपको समझ आया होगा। ये टॉपिक जो है इंसर्टिंग the missing character, ये भी आपको कंप्लीट हो गया। आगे चलते हैं, हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखो क्या कहा गया है, Mithilesh starting from a point P. अब आपको क्या करना है, देखो बिल्कुल डिटेल में तो नहीं बताऊंगा आपको जीरो लेवल से कैसे कैसे क्या हुआ, सिर्फ छोटी सी ट्रिक बताऊंगा, वो याद रखना। मिथिलेश क्या करता है, एक पी पॉइंट से चलना स्टार्ट करता है साउथ की तरफ, साउथ की तरफ ट्रैवल करता है। अब यहाँ पे देखो डायरेक्शन समझो पहले, डायरेक्शन हमारे पास कैसी रहती है, ऐसी डायरेक्शन रहती है, ये नॉर्दर्न साइड, ये सदर्न साइड, ये ईस्टर्न साइड, ये वेस्टर्न साइड। इतना क्लियर हो गया, northern side, eastern side, southern side, western side, इतना आपको क्लियर हो गया, इतना आपको समझ आ गया। अब यहाँ पर देखो क्या कहा गया है, मिथिलेश किसी पी पॉइंट से चलना स्टार्ट करता है और साउथ की तरफ जाता है। जब वो साउथ की तरफ जाता है कितना ट्रैवल करता है, सिर्फ पाँच किलोमीटर। अब आपको सिर्फ पता क्या करना है, कितना ट्रैवल किया, पाँच किलोमीटर ट्रैवल किया। कौन सी साइड गया था, साउथ की साइड गया था ना, तो फाइव और एस लिख दो, एस का मतलब साउथ साइड गया था। फिर आपको क्या कहा गया है, then he turn right and travel two kilometre. फिर उसे दो किलोमीटर ट्रैवल किया, लेकिन राइट साइड टर्न किया। अब राइट साइड टर्न किया तो ऐसा नहीं कि आपने यहाँ पे आर लिख देना, वैसे काम नहीं करना। राइट साइड का मतलब पता है क्या है, राइट साइड का मतलब है ऐसे, जब आप पेपर लिख रहे हो ना, पेपर लिख रहे हो तो राइट साइड का मतलब है आप क्लॉकवाइज जा रहे हो। क्लॉकवाइज मतलब समझ ना, ऐसे अगर आप घूम रहे हो ना, ऐसे आप जा रहे हो तो इसका मतलब क्लॉकवाइज हो गया, या राइट साइड हो गया। जैसे घड़ी की सुई होती है ना, वो निडल होती है, मिनट और या जो भी और बोलो, वो क्लॉकवाइज चलती है, इसको बोलते हैं क्लॉकवाइज बोलो या राइट साइड बोल रहे हो। आप पेपर दे रहे हो ना, आप ऐसे लिखोगे ना, ये राइट साइड हो गया, समझ गए हो। जब भी लेफ्ट साइड, समझ गए हो नहीं समझ गए, जब भी लेफ्ट साइड की बात की जाएगी आपको ऐसे आना है। इतना क्लियर हो गया, इतना आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पर इसने क्या किया था, राइट साइड ट्रैवल किया ना, अभी वो साउदर्न साइड में है, अब वो राइट साइड जा रहा है, इसका मतलब उसको ऐसे घूमना पड़ रहा है। जब वो ऐसे घूम रहा है तो कौन सी साइड आएगी, वेस्टर्न साइड आएगी ना पहले, आपको यहाँ पे वेस्ट लिख देना है। इतना क्लियर हो गया। अगर वो बोलता है राइट साइड नहीं गया है, वो लेफ्ट साइड गया है, तो आप ऐसे नहीं जाते, आप उल्टे डायरेक्शन में घूमते, आप एंटी क्लॉकवाइज घूमते। जब आप एंटी क्लॉकवाइज घूमते तो लेफ्ट साइड में आपका ईस्ट आ जाना था। इतना क्लियर हो गया। अभी एक दो क्वेश्चन और करेंगे, आपको और क्लियर हो जाएगा, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, ठीक है। फाइव साउथ आ गया, टू हमारे पास वेस्ट आ गया, क्यों? क्योंकि दो किलोमीटर वो राइट साइड ट्रैवल किया था। इतना क्लियर हो गया ना। फिर उसके बाद क्या कहा गया है, ठीक है, then he turn right and travel two kilometre, then he turn right and travel two kilometre and travel five kilometre. फिर से उसने राइट साइड टर्न किया था, फिर से उसने राइट साइड टर्न किया और पाँच किलोमीटर ट्रैवल किया। अब उसे पाँच साइड पाँच किलोमीटर ट्रैवल किया ना, लेकिन फिर से राइट साइड टर्न किया था, तो यहाँ पे अभी वो वेस्टर्न साइड पे आ चुका है। वेस्टर्न साइड में फिर से राइट साइड टर्न किया, राइट का मतलब क्या है, वो क्लॉकवाइज घूमेगा ना, ऐसे घूमेगा, इसका मतलब वो नॉर्दर्न साइड में आ जाएगा। इतना क्लियर हो गया। देखो अगर नहीं समझ आ रहा ना तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, अभी हमने एक दो क्वेश्चन और करने हैं, आपको और क्लियर हो जाएगा।
ये भी क्लियर हो गया। फिर से स्टार्टिंग से करते हैं। हुआ क्या, मिथिलेश जो है पी पॉइंट से चलना स्टार्ट करता है, पाँच किलोमीटर साउथ की तरफ जाता है, फिर राइट साइड टर्न करता है, दो किलोमीटर जाता है, फिर राइट साइड चलता है और पाँच किलोमीटर जाता है। फिर आपको क्या कहा गया है, then he turn left and travel five kilometre. अब वो क्या कर रहा है, लेफ्ट साइड आके पाँच किलोमीटर ट्रेवल कर रहा है। अब वो लेफ्ट साइड आ गया है, अभी वो फिलहाल यहाँ पर है ना, अब वो लेफ्ट साइड आ गया है। लेफ्ट साइड का मतलब क्या है, उसको उल्टे डायरेक्शन में आना पड़ेगा। अगर राइट साइड होता तो वो ऐसे आता, बट उसको उल्टे डायरेक्शन में आना पड़ रहा है, इसका मतलब वो वेस्ट साइड में आ रहा है, तो यहाँ पर हम वेस्ट लिख देंगे। अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, आपसे पूछा गया है how far was he from the point P, मतलब वही पूछा गया कि वो स्टार्टिंग पोजीशन से ना कितना दूर है, वो आपको यहाँ पे बताना है। तो कैसे करना होता है ऐसे क्वेश्चन में ना, हमेशा कोशिश करें जो अपोजिट डायरेक्शन है, नॉर्थ साइड ईस्ट वेस्ट, इनको हमेशा कैंसिल करना है, इनको हमेशा कैंसिल करना है। जैसे नॉर्थ और साउथ है ना, इसको कैंसिल कर देना है, ईस्ट और वेस्ट होगा इसको कैंसिल करने की कोशिश करना है। यहाँ पे मुझे दिख रहा है नॉर्दर्न साइड एक दिख रही है, एक साउदर्न साइड दिख रही है, इसका मतलब ये अपोजिट है ना, और मुझे इनकी वैल्यू भी सेम सेम दिख रही है, इसका मतलब ये पूरी पूरी तरह से कट सकते हैं, तो मैं इनको पूरी तरह से काट दूंगा। इतना क्लियर हो गया, पूरी तरह से कट रहे थे, मैंने काट दिया। पहले मैंने देखा डायरेक्शन अपोजिट है तो मैं माइनस करने लगा, जब मैंने देखा ये भी फाइव है ये भी फाइव है, कट के तो जीरो बन जाएंगे, मैंने पूरी तरह से काट दिया। अब मेरे पास बचा क्या, एक मेरे पास बचा फाइव वेस्ट, ये बचा है, और एक मेरे पास बचा टू वेस्ट। अब दोनों तो सेम ही चीज़ है ना, दोनों चीज़ों को हम ऐड कर सकते हैं। जब चीज़ें सेम आ गई हैं हम उनको ऐड कर सकते हैं। फाइव और टू क्या बन जाएगा सेवन, तो वेस्ट डायरेक्शन तो एक ही है ना, हम सेवन वेस्ट लिख देते हैं। इसका मतलब वो भी सात किलोमीटर दूर है और वेस्ट डायरेक्शन में है। आपसे क्वेश्चन पूछा गया था वो पी पॉइंट से कितना दूर है, तो यहाँ पे सिर्फ उसने डिस्टेंस पूछा है तो आपने बता दिया सात किलोमीटर है। अगर वो डायरेक्शन पूछता ना, आप यहाँ पर वो भी बता सकते थे वेस्ट डायरेक्शन में है। इतना क्लियर हो गया। ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा, नहीं समझ आया तो कोई बात नहीं, एक क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में और है, इसे ट्राई करो। कहा गया मोहन जो है वो ईस्ट साइड में ट्रैवल करना स्टार्ट करता है और तीस मीटर तक जाता है। कहां पर गया, तीस मीटर, कौन से डायरेक्शन में, ईस्ट डायरेक्शन में गया। फिर इसके बाद क्या कहा गया है, he then turn towards right, फिर वो राइट साइड टर्न करता है और पचास मीटर जाता है। पचास मीटर बट कौन सी डायरेक्शन में, राइट डायरेक्शन में। ईस्ट है, राइट का मतलब क्या है, ऐसे क्लॉकवाइज घूमना पड़ेगा, जब क्लॉकवाइज घूमेगा तो साउदर्न साइड में आ जाएगा। क्लियर हो गया ना। जब नहीं समझ आता ना ये चीज़ बना दिया करो, राइट का मतलब ये है ऐसे घूमना पड़ेगा, लेफ्ट का मतलब ये है। यहाँ से राइट साइड घूमना था ना तो ऐसे घूमना था, इसका मतलब साउदर्न साइड में आना था। इतना क्लियर हो गया, इतना समझ आ गया होगा। फिर कहा गया है he then turned left, फिर वो लेफ्ट साइड में टर्न करता है and walk forty metre, forty metre तक जाता है। फोर्टी मीटर हमने यहाँ पे लिख दिया और लेफ्ट साइड में टर्न किया ना, अब वो यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ से लेफ्ट जाना हो तो कैसे जाएगा, ऐसे घूमेगा ना, तो यहाँ पे ऐसे घूमेगा तो ईस्टर्न साइड में आ जाएगा, तो फोर्टी ई हम लिख देते हैं। इतना क्लियर हो गया। उसके बाद आगे हम पर बात करते हैं, फिर क्या कहा गया है, फिर कहा गया and again turn left and walk fifty metre.
दोबारा से लेफ्ट साइड टर्न करता है और पचास मीटर जाता है। दोबारा से लेफ्ट साइड टर्न किया, यहाँ पर आ चुका था, दोबारा से लेफ्ट साइड टर्न किया, मतलब नॉर्दर्न साइड में आ गया होगा, ये हमने लिख दिया। क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है कि how far is he from the starting point, starting point से वो कितने दूर है। क्लियर हो गया। अब यहाँ पर हम फिर देखेंगे कि ये मुझे नॉर्थ दिखा है, ये मुझे साउथ दिखा है, अपोजिट है, हम इनको तो कैंसिल कर सकते हैं, तो हम इनको कैंसिल करते हैं। तो मुझे देखा वैल्यू भी तो सेम टू सेम है, ये तो पूरी तरह से कट जाएगा, मैंने पूरी तरह से इनको काट दिया। अब मेरे पास ये भी ईस्ट बचा, ये भी ईस्ट बचा, मैं तो ऐड कर सकता हूँ ना, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, सेवेंटी ईस्ट मेरे पास आ जाएगा। इतना आपको क्लियर हो गया। तो आपसे क्या पूछा था, कितने डायरेक्शन डिस्टेंस आपसे पूछा था ना, तो डिस्टेंस तो आपने बता दिया सेवेंटी, आपने तो डायरेक्शन भी बता दिया, क्या बात है। आगे चलते हैं, एक क्वेश्चन चलो और यहाँ पे करते। यहाँ पर कहा गया रवि जो है वो अपनी कार ड्राइव करता है ईस्टर्न साइड में, ठीक है। रवि जो है वो अपनी कार ड्राइव करता है और ईस्ट साइड में जाता है चार किलोमीटर, फोर किलोमीटर ईस्ट, हम यहाँ पे फोर लिख देते हैं और यहाँ पे ईस्ट बना देते हैं, कोई बात है जो बोलेगा हम वो करेंगे। Then it takes left turn, फिर वो क्या करता है, लेफ्ट टर्न लेता है और छः किलोमीटर तक ड्राइव करता है। सिक्स किलोमीटर तक ड्राइव की, लेफ्ट साइड टर्न लिया, ईस्ट का लेफ्ट कहाँ हो जाएगा, ईस्ट का लेफ्ट नॉर्थ साइड हो जाएगा, तो यहाँ पे नॉर्थ साइड आ गया। फिर और क्या पूछा है उसने, he again turns to his left, वो दोबारा से लेफ्ट साइड टर्न करता है और क्या करता है, travels four kilometre, four kilometre. यहाँ से लेफ्ट साइड कहाँ पर आएगा, यहाँ से लेफ्ट साइड का मतलब क्या है, लेफ्ट साइड ऐसे हो जाएगा ना, नहीं नहीं लेफ्ट साइड ऐसे हो जाएगा, ये हो जाएगा राइट साइड, लेफ्ट साइड ऐसे हो जाएगा, इसका मतलब वेस्टर्न साइड में आ जाता है। इतना क्लियर हो गया। फिर उसके बाद क्या कहा गया है, हाँ, बस इतने ही पूछा गया। फिर आपसे पूछा गया how how many kilometre is Ravesh, हाँ फिर से आपसे डिस्टेंस पूछा हुआ है कितनी दूरी पर है। अब यहाँ पे देखो कुछ दिख रहा है क्या आपको, नॉर्थ साउथ तो है नहीं, हाँ यहाँ पे ईस्ट और वेस्ट आ गए, ईस्ट और वेस्ट भी तो अपोजिट है, कैंसिल हो जाएंगे, ये वो कैंसिल हो जाएंगे, बट मुझे पता वैल्यू भी सेम टू सेम है, पूरी तरह से कट जाएंगे, तो सिक्स नॉर्थ मेरे पास ये आंसर बच गया, तो यही करेक्ट होगा। इसका मतलब सिक्स किलोमीटर के डिस्टेंस में है, वो ऑप्शन नंबर ए में है, और हमने तो डायरेक्शन भी बता दिया है कि नॉर्थ साइड में है। क्लियर हो गया। यहाँ से आपके डायरेक्शन टॉपिक भी खत्म होता है। अगर आपको समझ आ गया है ना तो प्लेलिस्ट में जाना है एक बार, वहाँ पे जाके वीडियोस को देखना डायरेक्शन वाली, और जितने भी क्वेश्चंस होंगे उनको कवर करना ट्राई करना, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखो क्या कहा गया है, बस ना एक बार स्टेटमेंट को समझना होता है, स्टेटमेंट में क्या कहा गया है। आपके सामने स्क्रीन में क्वेश्चन है, क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि Sonu is taller than Yatendra, Sonu जो है वो यतेंद्र से लंबा है। अमित की बात करें वो टॉलर है सोनू से। फिर बात करें Sattu is taller of all, Sattu जो है सबसे बड़ा है। If they stand according to their height, अगर अपने हाइट के अकॉर्डिंग खड़े होते हैं, who will be exactly in the middle, middle में कौन होगा। फिर से हम समझ लेते हैं क्वेश्चन को क्या कहा गया है। देखो ध्यान से समझना, कहा गया है Sonu is taller than Yatendra, Sonu जो है सोनू जो है वो यतेंद्र से बड़ा है, सोनू जो है वो यतेंद्र से टॉलर है, लंबा है, हमने इस तरह से बना दिया। क्लियर हो गया। इसका मतलब क्या होता है, ग्रेटर देन का साइन होता है ना, हम टॉलर के लिए भी ये वर्ड यूज कर रहे हैं, सोनू जो है वो टॉलर है यतेंद्र से। आगे क्या कहा गया, अमित जो है वो सोनू से बड़ा है, अमित जो है वो टॉलर है किससे, सोनू से, अमित जो है वो सोनू से भी लंबा है ना, तो ऐसा है। हमें क्या काम करते हैं, हमें सोनू यहाँ पे दिख गया, सेम टू सेम चीज़ हम ये भी उठा के लिखा देते हैं, यहाँ पर ऐसे कर देते हैं और ये ए बना दिया। कोई गलती तो नहीं की हमने, नहीं गलती की, इसका काम खत्म हो गया, इसको हम इरेज कर देते हैं। फिर क्या कहा गया है, Subhash is taller than Amit, Subhash जो है वो अमित से भी लंबा है। अब ये सोनू है, इसको मैं एस ओ कर देता हूँ। अब सुभाष आ गया ना, मैं एस एच कर लेता हूँ। एस एच से स्टार्ट किया हुआ है यहाँ पे सुभाष का वर्ड, एस यू से स्टार्ट किया हुआ है। सुभाष की बात करें, सुभाष का कहा गया है is taller than Amit, Subhash जो है वो अमित से बड़ा है, सुभाष जो है वो अमित से बड़ा है। मुझे पता है ये अमित था, इस चीज़ को उठा के मैं यहाँ पे ला सकता हूँ, ये मैंने साइन यहाँ पे बना दिया, सुभाष की जगह मैंने एस यू लिख दिया, इसका भी काम खत्म हो गया, इसको भी इरेज कर देता हूँ। फिर क्या कहा गया है, Sattu is tallest of all, Sattu जो है इन सबसे बड़ा है, सत्तू इन सबसे बड़ा है, इसका मतलब सत्तू यहाँ पर आ जाएगा, सबसे बड़ा तो सत्तू हमारे पास आ गया, इसको मैं एस ए कर देता हूँ। यहाँ पे क्लियर हो गया, यहाँ तक किसी तरह का डाउट नहीं रहा होगा आपको, ठीक है। दिख रहा है ना सब कुछ, एक सेकंड रुक जाओ, हाँ बिल्कुल दिख रहा है आप सभी को। अब आपसे क्या पूछा गया है, if they stand according to their height, अगर अपनी हाइट के अकॉर्डिंग खड़े हों, जो हमने पहले खड़ा कर दिया इनको, तो who will be exactly in the middle, exactly middle में कौन आएगा। मुझे पता है अगर दो यहाँ के छोड़ दूँ, दो यहाँ के छोड़ दूँ तो मिडल में ये तो बचेगा, तो मिडल में ए है, ए कौन है, अमित है ना, तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। मुझे उम्मीद है आपको समझ आया होगा, नहीं समझ आया तो कोई बात नहीं, इस तरह का एक क्वेश्चन और हम करते हैं, फिर शायद से आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जैसे देखो क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में है, एक बार आप इसको ट्राई करो कि आप इसको कर सकते हो। यहाँ पर देखो कहा गया है A is taller than B, A जो है वो बी से टॉलर है, ए जो है वो बी से बड़ा है, ठीक है, कोई इशू नहीं है। B is taller than C, B जो है वो सी से लंबा है, बी किससे बड़ा है, बी सी से बड़ा है, ठीक है, किसी तरह का डाउट नहीं है। ए जो है वो बी से बड़ा था, बी जो है वो सी से बड़ा है। उसके बाद बात करें क्या कहा गया है, D is taller than both B and C, D जो है वो बड़ा है, बी से भी बड़ा है और सी से भी बड़ा है। हमें इतनी कंडीशन गिवन है कि डी जो है वो बी से भी बड़ा है और सी से भी बड़ा है, मैंने यहाँ पर लिख दिया। फिर उसके बाद क्या कहा गया है, who is the tallest among them, इन सभी में बड़ा कौन सा है, क्योंकि यहाँ पे अब देखो है कौन कौन यहाँ पर टोटल मेंबर कितने, एक ए भी है, एक बी भी है, एक सी भी, एक डी भी है, ये चार है ना। अब पूछा गया इन सभी में से सबसे बड़ा कौन सा है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे प्रीपोजिशन आपको मैंने करवाया था ना, वहां पर कहा था क्या बताया था, अमंग बताया था आपको। अमंग कब यूज करते हैं, जब आपके पास ना दो से ज़्यादा पर्सन हो जाएगा वहाँ पे आप अमंग वगैरह यूज़ क्या करते हो। देखो यहाँ पर दो से ज़्यादा पर्सन है तो आप यहाँ अमंग पूछा गया, बिटवीन ही आपको दिया गया यहाँ पर, ठीक है, यानी कहा गया who is the tallest between them, आपको कहा गया who is the tallest among them. इतना क्लियर हो गया। इन सब में से बड़ा कौन सा है, मुझे इतना तो कंफर्म है कि बी और सी से बड़ा डी है, बी और सी से बड़ा डी है, बट ए और डी का मुझे कोई रिलेशनशिप दिया ही नहीं है, ए और डी का मुझे रिलेशनशिप दिया ही नहीं है। हो सकता है ए बड़ा हो, हो सकता है डी बड़ा हो। अगर इन दोनों के बीच का भी रिलेशनशिप मुझे दिया होता तो मैं इनको भी एडजस्ट करके इस लाइन पर लगा देता, तो मैं कुछ कह सकता था। बट ए और डी का मुझे रिलेशनशिप दिया ही नहीं हुआ है, सिर्फ इतना पता है कि बी और सी से डी बड़ा है, इसका मतलब डी तो यहाँ पर आ सकता है, बट ये नहीं पता कि ए जो डी से बड़ा छोटा है। क्लियर हो गया।
इसलिए इस चीज़ को मैं यहाँ पे एडजस्ट नहीं कर पा रहा हूँ। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया था कि इन सभी में से बड़ा कौन है, तो वो हम नहीं बता सकते कि इन सभी में से बड़ा कौन सा है, तो डी ऑप्शन जो है can not be determined वो करेक्ट हो जाएगा। मुझे उम्मीद है आपको इस तरह के क्वेश्चन भी आपको समझ आ गए होंगे। आगे चलते हैं, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अभी जो क्वेश्चन है ना, ये नंबर सीरीज वाले आ गए हैं, ये नंबर सीरीज वाले क्वेश्चन आ गए। इसका तो ऐसा रहता है कि जितने क्वेश्चन आपको करवाऊंगा ना वो क्वेश्चन कम रहेंगे, इसके जितने क्वेश्चन आपको करवाऊंगा उतने कम रहेंगे, बट बिल्कुल बेसिक लेवल के क्वेश्चन आपको करवाऊंगा ताकि आपको आइडिया लग जाए कि हाँ क्वेश्चन होते किस तरह के हैं और क्या आप इस टॉपिक को पढ़ सकते हो, वो आप खुद डिसाइड करोगे। जैसे क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में रहेगा, स्क्रीन में नहीं रहेगा, मैं एक एक करके लिखता जाऊंगा यहाँ पर। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया था इस तरह से दिया फोर, फिर सेवन, फिर उसके बाद गिवन है ट्वेल्व, फिर नाइनटीन, फिर ट्वेंटी एट, फिर आपसे पूछा यहाँ पर बताइए क्या आएगा। ये इस तरह की सीरीज है four seven twelve nineteen twenty eight. आपसे पूछा गया नेक्स्ट नंबर कौन सा आएगा, वो आपको बताना है, सीरीज को पहचानना है। कैसे पहचानोगे? आपको पता है फोर से सेवन की तरफ जा रहे हैं, इसमें कितना गैप आ रहा है, इसमें मुझे पता है तीन का गैप आ रहा है। सेवन से ट्वेल्व की तरफ जा रहे हैं, इनके बीच का डिफरेंस कितना है, मुझे पता है यहाँ पे फाइव का डिफरेंस है। ट्वेल्व से नाइनटीन की तरफ जा रहे हैं, कितना गैप आ रहा है, मुझे पता है यहाँ पे सेवन का गैप आ रहा है। ट्वेल्व में सेवन ऐड करके नाइनटीन आएगा। फोर और सेवन में कितना गैप है, तीन का गैप है। सेवन और ट्वेल्व में कितना गैप है, पाँच का गैप है। ट्वेल्व और नाइनटीन में कितना गैप है, सेवन का गैप है। नाइनटीन और ट्वेंटी एट की बात करें कितना गैप आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे नाइन का गैप आ रहा है। इतना आपको क्लियर हो गया होगा, इतना समझ आ गया होगा। दो तीन का गैप था, पाँच सात नौ। अब आपको समझ रहा है ना, पहले तीन का गैप था, फिर पाँच का गैप, सात का गैप, फिर नौ का गैप, अब ग्यारह का गैप आना चाहिए। यानी कि यहाँ पर हमारे पास जो गैप आना चाहिए वो इलेवन का आना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ कि ट्वेंटी एट में इलेवन अगर हम ऐड करेंगे तो हमारे पास थर्टी नाइन आंसर आ जाएगा। इसको आप ऐसे भी समझ सकते थे ना कि फोर में थ्री ऐड करूँगा तभी सेवन आएगा, सेवन में फाइव ऐड करूँगा तभी ट्वेल्व आएगा, ट्वेल्व में सेवन ऐड करूँगा तभी नाइनटीन आएगा, नाइनटीन में नाइन ऐड करूँगा तभी ट्वेंटी एट आएगा, ट्वेंटी एट में इलेवन ऐड करूँगा तो क्या आएगा, थर्टी नाइन आएगा। क्लियर हो गया? तो थर्टी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी ऑप्शन थर्टी नाइन था वो आपका सही हो जाएगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कहा गया था इलेवन, फिर थर्टीन, फिर सेवनटीन, फिर आपको दिया था नाइनटीन, फिर आपको दिया हुआ ट्वेंटी थ्री, फिर गिवन है ट्वेंटी फाइव, और फिर आपसे पूछा गया बताओ नेक्स्ट नंबर कौन सा आएगा। इतना क्लियर हो गया, इतने सारे नंबर आपके सामने गिवन है, आपसे पूछा गया बताइए नेक्स्ट नंबर कौन सा आएगा। यहाँ पे पैटर्न पहचानिए किस तरह का पैटर्न यहाँ पे फॉलो हो रहा है। यहाँ पर देखोगे तो इलेवन है ना, इलेवन से थर्टीन कैसे जा सकते हैं, दो का गैप है। थर्टीन से सेवनटीन कैसे जा रहे हैं, चार का गैप है। सेवनटीन से नाइनटीन कैसे जा रहे हैं, दो का गैप है। नाइनटीन से ट्वेंटी थ्री कैसे जा रहे हैं, चार का गैप है, दो का गैप है। पैटर्न समझ आ गया ना किस तरह का पैटर्न फॉलो हो रहा है। पहले दो का गैप था, फिर चार का गैप है, दो का गैप है, चार का गैप, दो का गैप, अब चार का गैप आना चाहिए ना, यानी कि ट्वेंटी फाइव और फोर ट्वेंटी नाइन मेरे पास आंसर आ जाएगा। जिस भी ऑप्शन में ट्वेंटी नाइन था वो मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया।
आगे चलते हैं, एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। जैसे यहाँ पर कहा गया है सिक्स, फिर है ट्वेल्व, उसके बाद है ट्वेंटी वन, फिर उसके बाद आपको यहाँ पर बताना है बीच में यहाँ पर क्या आएगा, उसके बाद क्या गिवन है, उसके बाद आपको फोर्टी एट यहाँ पर गिवन है। इस तरह का क्वेश्चन है, हाँ बिल्कुल ये क्वेश्चन है। अब आपको बताना है यहाँ पर क्या आएगा। यहाँ पर पैटर्न पहचानो, सिक्स ट्वेल्व, सिक्स और ट्वेल्व में कितना गैप है, इनके बीच में सिक्स का गैप है। ट्वेल्व और ट्वेंटी वन में कितना गैप है, नाइन का गैप है। ट्वेंटी वन और यहाँ पे क्या होना चाहिए, अब किस तरह का पैटर्न फॉलो हो रहा है, सिक्स नाइन तीन का गैप बढ़ रहा है ना। अगर मैं यहाँ पे ट्वेल्व बना दूँ, अगर मैं ट्वेल्व का गैप यहाँ पे रखूँ तो क्वेश्चन को वेरीफाई करते हैं। ट्वेंटी वन में ट्वेल्व ऐड करूँगा, थर्टी थ्री मेरे पास आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ ना, अगर यहाँ पे सिक्स नाइन ट्वेल्व है तो यहाँ पे गैप फिफ्टीन का आना चाहिए। तो क्या वेरीफाई करो, क्या इन दोनों के बीच में फिफ्टीन का गैप है, अगर है तो आपका आंसर बिल्कुल सही है। थर्टी थ्री और फोर्टी एट में बिल्कुल हाँ फिफ्टीन का गैप होता है, इसका मतलब जो हम सीरीज फॉलो कर रहे थे वो बिल्कुल सही है। यहाँ पे थर्टी थ्री आंसर आ जाएगा। क्यों, मुझे पता था सिक्स है फिर नाइन है, तीन का गैप आया है, इसका मतलब मैं आगे भी तीन का गैप ट्राई करता हूँ, तो मैंने ट्वेल्व यहाँ पे लिख दिया तो देखा पूरी सीरीज फॉलो हो रही है, मेरा आंसर ये करेक्ट हो जाएगा। समझ आ गया, नहीं समझ आया फिर से बोलूँगा, Jkssb की reasoning की प्लेलिस्ट है, नंबर सीरीज का पार्ट वन देखना, वहाँ पर आपको बताया किस किस तरह के नंबर सीरीज होते हैं, किस किस तरह के पैटर्न होते हैं, वहाँ पर जाकर सब कुछ क्लियर हो जाएगा। एक एक पैटर्न के क्वेश्चन आपको मैंने करवाए हुए हैं। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखो थर्टी फाइव है, फिर थर्टी नाइन है, thirty five, thirty nine, forty eight, sixty four, उसके बाद एटी नाइन है। फिर आपसे पूछा गया बताइए यहाँ पे नेक्स्ट नंबर कौन सा आएगा, इस तरह का क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में है। अब यहाँ पर देखिए इनके बीच का गैप फोर का है, इनके बीच का गैप नाइन का है, इनके बीच का गैप ट्वेंटी फाइव का है, इनके बीच के गैप की बात करें सेवेंटी then, ठीक है, ट्वेंटी फाइव का गैप है, ये सिक्सटीन का गैप है, ठीक है। ये गैप आपको देखने को मिल रहा है four nine sixteen twenty five, इस तरह का गैप आपको देखने को मिल रहा है। आपको बताना है कि यहाँ पर क्या आ जाएगा। इतना क्लियर हो गया, आपको बताना है यहाँ पर क्या आएगा। अब देखो कुछ सीरीज पहचाने नहीं लग रही है क्या, ये फोर आपको क्या दिखता है, ये टू का स्क्वायर है, ये नाइन आपको क्या दिख रहा है, ये थ्री का स्क्वायर है, ये फोर का स्क्वायर है, ये फाइव का स्क्वायर है। इसका मतलब यहाँ पर क्या आना चाहिए था, यहाँ पर सिक्स का स्क्वायर आना चाहिए था, मतलब कि थर्टी सिक्स आना चाहिए था। अब एटी नाइन में थर्टी सिक्स ऐड कर लो, ninety, one twenty, one twenty five आपके पास यहाँ पे आंसर आ जाएगा। वन ट्वेंटी फाइव जिस भी ऑप्शन में होता वो आपको करेक्ट हो गया होता। स्क्वायर का मतलब समझते हो ना, टू का स्क्वायर का मतलब क्या है, टू को टू से मल्टीप्लाई करो। थ्री का स्क्वायर का मतलब क्या है, थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करो। फोर का स्क्वायर का मतलब क्या है, फोर को फोर से मल्टीप्लाई करो। इस तरह का यहाँ पे पैटर्न की बात कर रहे थे। एक क्वेश्चन की ओर हम बात करें यहाँ पर, तो देखिए ये वाला पैटर्न भी बड़ा मतलब कॉमन सा पैटर्न हो गया आज के टाइम पे। यहाँ पर क्या कहा गया है, फोर्टी वन, फिर थर्टीन, फिर फिफ्टी फोर, फिर उसके बाद ये दिया हुआ है सिक्सटी सेवन, वन ट्वेंटी वन, और उसके बाद आपको बताना है नेक्स्ट नंबर कौन सा आएगा। यहाँ पर आपको बताना है क्या आ जाएगा। अब यहाँ पे पैटर्न पहचानो, हर बार तो ऐसा नहीं होता कि आप डिफरेंस वगैरह कैलकुलेट करना स्टार्ट कर दोगे, ये बिल्कुल बेसिक लेवल के क्वेश्चन है, इसलिए डिफरेंस फाइंड करने से ही आपको सिंपल आंसर वगैरह मिल रहे हैं। अब ये क्वेश्चन देखोगे ना, अगर आप ध्यान से देखोगे आपको देखने को मिलेगा पहले दो नंबर को ऐड कर लो, आपको तीसरा नंबर देखने को मिलेगा। मतलब फोर्टी वन में थर्टीन ऐड करूँगा तो फिफ्टी फोर मिल जाएगा, फिर मैं थर्टीन में फिफ्टी फोर ऐड करूँगा मुझे सिक्सटी सेवन मिल जाएगा। अगर मैं फिफ्टी फोर में सिक्सटी सेवन ऐड करूँ मुझे वन ट्वेंटी वन मिल जाएगा। वैसे यहाँ के लिए क्या करना पड़ेगा, सिक्सटी सेवन में वन ट्वेंटी वन ऐड करना पड़ेगा तो एक सौ बीस, एक सौ अस्सी, तो फिर वन एट्टी एट मेरे पास आ जाएगा। इतना क्लियर हो गया कैसे करना है इस तरह के क्वेश्चंस को। यहाँ पर बस आपको पैटर्न पहचानना आना चाहिए, और पैटर्न कई तरह के होते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो ना इस टॉपिक में, अगर आपको बोरिंग नहीं लग रहा, मज़ा आ रहा है ऐसे क्वेश्चंस करने में, तो रिक्वेस्ट करूँगा नंबर सीरीज़ की वीडियो है, पहला पार्ट देख लो, आपको समझ आ जाएगा वहीं से यहाँ किस किस तरह के पैटर्न के क्वेश्चंस होते हैं, और अगर आप एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो कैसे पहचान लोगे। ऐसा होता है ना अभी आपको क्वेश्चन समझ आ रहे होंगे, बट जब एग्जाम में जाओगे तो हो सकता है कि समझ ना आए, तो उसके लिए एक ही तरीका है, प्रैक्टिस करना। इन दो तीन दिनों में जितनी प्रैक्टिस कर सकते हो करो, कोई वो ऐसा तो हो नहीं कोई प्रैक्टिस करोगे तो नुकसान हो जाएगा आपका, बेनिफिट ही बेनिफिट होना है। आगे चलते कुछ और क्वेश्चन हम यहाँ पर कर लेते हैं। अब तो ऑड वन आउट कहा जाता है, कभी कभी क्लासिफिकेशन भी कहा जाता है। यहाँ पर क्या कहा गया आपसे, कहा गया चार वर्ड्स आपके सामने स्क्रीन में, इनमें से एक जो है ना वो ऑड है, थोड़ा सा अलग है, जो अलग है वही आपको पहचानना है, वही आपका आंसर होगा। जैसे कहा गया है डेस्क, पेन, टेबल और चेयर, इन चारों में से अलग चीज़ कौन सी है। अगर आपको डेस्क दिखेगा, टेबल दिखेगा, चेयर दिखेगा, सभी फर्नीचर का पार्ट है, बट पेन जो है वो एक अलग चीज़ है ना, तो पेन जो आपको करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपको ऑड वाला बताना था ऑड कौन सा है। आगे चलते हैं, जैसे यहाँ पे लीफ, रूट, फ्रूट या फिर प्लांट, तो यहाँ पे अलग सी चीज़ क्या है, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो लीफ की बात कर लो, रूट की बात करो, फ्रूट की बात करो, ये सब आप कह सकते हो प्लांट के एक पार्ट होते हैं, और प्लांट तो अपने आप में एक अलग चीज़ है ना, तो समझ के ना यहाँ पे प्लांट एक अलग चीज़ हो जाएगी, इसका मतलब डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, बाइबल, पंचशील, गीता, कुरान। अब यहाँ पे देखोगे बाइबल की बात हो, गीता की बात हो, कुरान की बात करो, सभी के सभी हॉली बुक्स हैं, बट पंचशील की बात करें वो एक अलग चीज़ है ना, तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी पंचशील जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि वो एक अलग कैटेगरी है, वो एक डिफरेंट चीज़ है, एक और चीज़ है इन चारों में से। किलोमीटर, किलोग्राम, फरलॉन्ग, यार्ड, यहाँ पे देखो किलोग्राम की बात करो, फरलॉन्ग की बात करो, यार्ड की बात करो, ये सभी के सभी डिस्टेंस मेजर करने वाले यूनिट है। किलोग्राम की बात करो एक अलग चीज़ है ना, वो अलग हो गया, उसे ऑड करना था, अलग बाहर निकालना था, हमने निकाल दिया, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये होते हैं क्लासिफिकेशन वाले क्वेश्चन, ये भी आपको समझ आ रहा होगा। आगे चलते हैं, जैसे क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में है, ये एनालॉगी वाले क्वेश्चन होते हैं। यहाँ पर क्या होता है, जैसे आपके सामने स्क्रीन में क्वेश्चन होगा, यहाँ पे कहा गया है ठीक है, बिग का रिलेशनशिप स्मॉल से है, तो बताना सॉलिड रिलेशनशिप किससे होगा। समझ गए, एक पेयर दिया होता है, पेयर में एक रिलेशनशिप होता है, आपको वैसे रिलेशनशिप आपको आगे भी पहचानना होता है। जैसे कहा गया कि बिग का रिलेशनशिप स्मॉल से है, मतलब कैसा रिलेशनशिप है यहाँ पे आप कह सकते हो एंटोनियम है या अपोजिट रिलेशनशिप है। बिग का रिलेशनशिप स्मॉल से है, आपको बताना सॉलिड का रिलेशनशिप किससे होगा, सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए। मुझे पता है सॉलिड का रिलेशनशिप यहाँ पे लिक्विड से हो जाएगा, क्यों, हमें अपोजिट चीज़ें बतानी थी। जब उसने बिग का स्मॉल किया है तो हम सॉलिड का लिक्विड करेंगे ना, क्लियर हो गया। जैसे यहाँ पर था कैलकुलेटर का रिलेशनशिप कैलकुलेशन से है, कैलकुलेटर का रिलेशनशिप जो कैलकुलेशन से है, तो स्केल का रिलेशनशिप किससे होगा, इंचेस, सेंटीमीटर, मेजर या स्टील। हमें पता है कैलकुलेटर किससे यूज़ करते हैं, कैलकुलेटर जो कैलकुलेशन करने के लिए यूज़ करते हैं, तो वो उसी तरह का रिलेशनशिप बताया कि जो पहली चीज़ है दूसरा काम करते हैं, कैलकुलेटर से कैलकुलेशन करते हैं। वैसे स्केल से क्या करते हैं, स्केल से मेजरमेंट करते हैं ना, तो मेजर वाला जो ऑप्शन है सी ऑप्शन वो करेक्ट हो जाएगा। जैसे एक क्वेश्चन आपके सामने मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, चलो आपको बोलता हूँ। स्मोक का रिलेशनशिप पोल्यूशन से है, स्मोक का रिलेशनशिप पोल्यूशन से है। आपको बताना था वॉर का रिलेशनशिप किससे होगा, था क्या, स्मोक की हेल्प से पोल्यूशन होता है, स्मोक की वजह से पोल्यूशन होता है, तो वॉर की वजह से क्या होता है। ऑप्शंस में था डिस्ट्रक्शन, ट्रीटी, विक्ट्री या पीस। जो सही आंसर रहेगा इसका वो डिस्ट्रक्शन रहेगा। जैसे स्मोक की अगर बात करें नेगेटिव रिजल्ट पोल्यूशन मिलता है, तो वॉर का नेगेटिव रिलेशन क्या, नेगेटिव जो रिजल्ट वो निकलता है क्या निकलता है, डिस्ट्रक्शन निकलता है ना, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। मुझे उम्मीद आपको ये भी समझ आया होगा। आगे चलते हैं, आपके सामने दिया हुआ कि रिलेशनशिप बताना है मंथ, डे और मिनट में कौन सा सही रिलेशनशिप होगा। अब देखो आपको समझ आ रहा है रिलेशनशिप बनाना है, मंथ की बात करें, डे की बात करें, मिनट की बात करें। मुझे पता है एक मंथ है, मंथ के अंदर ही दिन आता है और दिन के अंदर ही मिनट आता है। इसका मतलब अगर इसकी डायग्राम मुझे बनानी हो तो मैं बड़े वाले सर्कल को मंथ मान के चलूँ, तो अगर इसको डे मान के चलूँ, इसको मिनट मान के चलूँ, तो डायग्राम बिल्कुल सही बनेगी। जिसमें मैं क्या कर रहा हूँ, एक सेकंड एक सेकंड रुक जाओ, एक सेकंड बस, सॉरी अगर आपको आवाज़ आ रही है बीच में तो। यहाँ पर क्या कहा गया है, ये जो बड़ा वाला है ना, ये मंथ है आपके पास, ये आपके पास डे है और ये वाला मिनट है। इसका मतलब मंथ के अंदर ही दिन आते हैं और दिन के अंदर ही मिनट आते हैं, तो मैंने सर्कल से वेरीफाई कर लिया, मतलब इसका ये वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसी तरह से अगर हम आगे बात करें तो जैसे यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस नहीं होंगे, बट मैं आपको बता रहा हूँ कि आपने कैसे सीरीज को पहचाना है, कैसे डायग्राम्स को पहचाना है। जैसे कहीं पर कहा गया है रेड, ब्लैक और येलो। अब मुझे पता तीनों के तीनों कलर्स हैं बट डिफरेंट है ना, तो मैं इनके लिए डायग्राम कैसे बनाऊंगा, ऐसे डायग्राम बना दूंगा, रेड, ब्लैक और येलो, तीनों को मैंने अलग अलग कर दिया क्योंकि तीनों कलर अलग है ना, तो इस तरह के डायग्राम बनाऊंगा। समझ गए। जैसे मेरे पास होता कलर रेड और ब्लू, मैं क्या करता, एक बड़ा सर्कल कलर वाला रख देता, उसके अंदर रेड और ब्लू बना देता। ये रेड कलर है, ये ब्लू कलर है, ये पूरा कलर है, क्योंकि कलर एक बड़ी कैटेगरी है, इस बड़ी कैटेगरी के अंदर कई सारे कलर आ रहे हैं ना, तो बड़ी कैटेगरी को मैंने बाहर बना दिया बड़े सर्कल से, उसके अंदर रेड कलर भी था, ब्लू कलर भी था, बट दोनों है अलग है ना, तो इस बड़े सर्कल के अंदर इन दोनों को अलग रखा हुआ है। अगर मान के चलो कुछ ऐसा होता कि इन दोनों में रिलेशनशिप होता तो मैं यहाँ पे इनको ऐसे बना देता। क्लियर हो गया। जैसे एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, यहाँ पर कहा गया ठीक है, तो यहाँ पे कोई एग्जाम्पल वगैरह है नहीं, बट जैसे ना अभी आपको मैं एक टॉपिक और करवाऊंगा, वहाँ पे आपको और क्लियर हो जाएगा। कई बार क्या होता है कहीं दो चीज़ों के बीच में ना कुछ कुछ रिलेशनशिप होता है, थोड़ा थोड़ा रिलेशनशिप होता है, वो हम बताते हैं कैसे बनाएंगे। जैसे हाँ, जैसे टीचर है और मैन है, इसमें कैसे रिलेशनशिप होगा। अभी अगर इस सर्कल को आप टीचर मान के चलो, इसको मैन मान के चल लेते हैं। अब ये थोड़ा थोड़ा मैच क्यों कर रहे हैं, क्योंकि कुछ कुछ टीचर है ना वो मैन होते हैं और कुछ टीचर वुमेन भी तो हो सकती है, इसलिए पूरी तरह से उनको मिलाया नहीं मैंने, कुछ कुछ पार्ट काटा है कि हाँ ये पोर्शन वो है जो टीचर भी हैं बट मैन भी हैं। इतना क्लियर हो गया ना, कुछ टीचर मैन भी हो सकते हैं इसलिए कुछ टीचर वुमेन भी हो सकते हैं, इसलिए मैंने पूरी तरह से इस तरह से नहीं बनाया क्योंकि डिफरेंस थोड़ा सा रहता है, कुछ पार्ट दो दोनों का सेम रहता है। कुछ मैन जो है वो टीचर होते हैं, कुछ मैन तो इंजीनियर भी होंगे, कुछ डॉक्टर भी होंगे ना, जरूरी नहीं कि सभी के सभी मैन टीचर होंगे, इसलिए जहाँ पर थोड़ा रिलेशनशिप रहता है ना वहाँ पर हम ऐसे दिखाते हैं। क्लियर हो गया सेलोगुलर टॉपिक कैसे करना होता है, अब आप कर लोगे आराम से। आगे हम बात कर लेते हैं, जैसे हाँ ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन कैसे करना है, जैसे आपके सामने स्क्रीन में रहेगा। ये भी वैसे ना थोड़ा सा मतलब ये जो अभी आपको करा रहा था ना, ये एक्चुअली में वेन डायग्राम था, ये एक्चुअली में वेन डायग्राम वगैरह था। सेलोग भी इसी तरह का आता है, जैसे आपके सामने स्क्रीन में क्वेश्चन रहेगा। यहाँ पर कहा गया है दो क्वेश्चन में दो स्टेटमेंट दिए गए हैं जिसके दो कंक्लूजन वगैरह हैं, वो सब छोड़ो, आप स्टेटमेंट पे फोकस करो। स्टेटमेंट में क्या कहा गया है, पहले स्टेटमेंट में कहा गया है कि नो ग्रीन is toxic, मतलब कोई भी ग्रीन जो है वो टॉक्सिक नहीं है। कोई भी ग्रीन जो है, इसको मैं ग्रीन मान के चल रहा हूँ, इसको मैं टॉक्सिक मान के चल लेता हूँ। कोई भी ग्रीन जो है वो टॉक्सिक नहीं है, इसका मतलब दोनों चीज़ें अलग है ना, कोई रिलेशनशिप है ही नहीं, मैंने अलग अलग सर्कल बना दिया। फिर क्या कहा गया है, सम केमिकल्स are green, कुछ केमिकल्स जो है वो ग्रीन है, कुछ केमिकल्स जो है वो ग्रीन है, कुछ ग्रीन है ना, दोनों में थोड़ा थोड़ा रिलेशनशिप बता दिया। अभी थी स्टेटमेंट, हमने स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग डायग्राम बना दिया है। अब इसके हम चलते हैं कंक्लूजन की तरफ। कंक्लूजन में कहा गया है, पहले कंक्लूजन में क्या कहा हुआ है, सम केमिकल्स are green. पहले कंक्लूजन में कहा है कि कुछ केमिकल्स जो है वो ग्रीन है, बिल्कुल सही है, पहला जो कंक्लूजन है बिल्कुल सही है। सेकंड कंक्लूजन की तरफ चलते हैं, क्या कहा गया है, सम ग्रीन are chemicals, कुछ ग्रीन जो है वो केमिकल्स हैं। सेकंड में क्या कहा गया है, पहले में सॉरी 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 पहले में कहा गया था सम केमिकल्स are toxic, कुछ केमिकल्स जो है टॉक्सिक हैं। हालांकि ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, इनमें रिलेशनशिप मुझे मिल नहीं रहा, तो मैं पहले स्टेटमेंट को मान के चलता हूँ कि पहले स्टेटमेंट गलत है। सेकंड स्टेटमेंट की बात करें, सम ग्रीन और केमिकल्स, कुछ ग्रीन जो है वो केमिकल्स हैं, इसका मतलब some green और केमिकल, सेकंड वाली स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। इतना क्लियर हो गया। अब ऑप्शंस की तरफ आते हैं। ए ऑप्शन में कहा गया है ओनली कंक्लूजन वन फॉलोज, गलत। सेकंड में कहा गया ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलोज, सिर्फ सेकंड ही फॉलो कर रहे हैं ना, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। मुझे उम्मीद है आपको समझ आया होगा, समझ आ गया ना कैसे कैसे क्वेश्चन को करना होता है। अब एक कैटेगरी ये वाली भी आती है, इसमें क्या कहा होता है, जैसे कहा हुआ आपको कि देखो एक कोडिंग लैंग्वेज है, उसमें प्लस का मतलब है माइनस, माइनस का मतलब है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब है डिवाइड, डिवाइड का मतलब है प्लस। आपको आंसर निकालना है। क्वेश्चन में क्या गिवन है आपको, आपको क्वेश्चन में गिवन है हंड्रेड, इस तरह से आपको क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन में गिवन है हंड्रेड मल्टीप्लाइड बाय फाइव प्लस फिफ्टीन, फिर आपको यहाँ पर गिवन है उसके बाद minus twelve divide by six, इस तरह से आपको क्वेश्चन गिवन है, ठीक है। आपको बताना है किसके बराबर हो जाएगा। अब देखो कोडिंग लैंग्वेज को यूज़ करो, क्या कहा गया है, जहां पर भी प्लस होगा ना, देखो आपको दिख रहा है मल्टीप्लाई रिप्रेजेंट्स डिवाइड, आप क्वेश्चन में ध्यान से देखोगे तो कहा गया था प्लस का मतलब है माइनस, माइनस का मतलब है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का मतलब है डिवाइड, यानी कि जहां पर भी मल्टीप्लाई है वहां पर अपने डिवाइड लगा देना है। क्लियर हो गया। अब प्लस की जगह देखो क्या है, पहले स्टार्टिंग में लिखा गया प्लस रिप्रेजेंट्स माइनस, जहां पर भी प्लस होगा वहां पर माइनस लगा देते हैं। क्लियर हो गया। वैसे माइनस रिप्रेजेंट मल्टीप्लाई, तो माइनस की जगह मैं मल्टीप्लाई लगा दूंगा, यहाँ पे ट्वेल्व लिख देता हूँ। क्लियर हो गया। डिवाइड इसको रिप्रेजेंट करता है सबसे लास्ट में, डिवाइड जो प्लस को रिप्रेजेंट करता है सिक्स आ जाएगा। इसको सॉल्व करना है। सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, बोर्ड मास आप सभी को पता ही होगा, बोर्ड मास की बात करते हैं। यहाँ पर आपके एग्जाम में ना ये ब्रैकेट ऑर्डर या ऑफ की बात तो ये काम नहीं आने वाला, आपके काम एग्जाम में ये चीज़ें काम आएंगी। मतलब सबसे पहले अपने डिवाइड को सॉल्व करना है, फिर अपने मल्टीप्लाई को सॉल्व करना है, फिर आपने ऐड करना है, फिर सब्ट्रैक्ट करना है। इस चीज़ को फॉलो करके आपने क्वेश्चन सॉल्व करना है। पहले डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर ऐड, फिर सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो पहले डिवाइड करना है सबसे पहले, तो डिवाइड तो यहीं पे आ गया, हंड्रेड से फाइव को डिवाइड करो ट्वेंटी आ जाएगा। क्लियर हो गया। माइनस का साइन वैसे रख दो, क्यों? क्योंकि डिवाइड तो मैंने कर दिया, अब मुझे मल्टीप्लाई वाला काम करना है। फिफ्टीन को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करो तो वन फिफ्टी, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, वन एटी मेरे पास आ जाएगा। प्लस सिक्स में एज it is लिख देता हूँ। पहले मुझे ऐड करना है फिर सब्ट्रैक्ट क्या करेंगे, ट्वेंटी को एज it is लिख देता हूँ। अब मुझे क्या करना है, बोर्ड मास है ना, मोर एडिशन वगैरह सब्ट्रैक्शन, पहले एडिशन वगैरह करना है ना, तो इस इस टर्म के एडिशन वगैरह करनी पड़ेगी। अब मुझे पता है minus one eighty plus six के बराबर होता है, minus one eighty plus six जो है वो माइनस वन सेवेंटी फोर के बराबर हो जाएगा। क्लियर हो गया, क्योंकि जो बड़े के साथ साइन होता है हम वही यूज़ करते हैं, तो माइनस वन सेवेंटी फोर लगा दिया। अब twenty minus one seventy four solve करोगे तो माइनस वन फिफ्टी फोर आ जाएगा। क्लियर हो गया। ऐसा कहाँ पे देखने को मिल रहा है, ऐसा ऑप्शन नंबर डी में देखने को मिल रहा है, तो वो आपका करेक्ट हो जाएगा। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं इस तरह का, फिर आपका ये टॉपिक भी कवर हो जाएगा। इसमें देखो क्या कहा गया है, एक सेकंड का टाइम, क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में है, क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में है, ट्राई करो। यहाँ पर कहा गया वन ट्वेंटी इंटू एट, इस तरह से क्वेश्चन कहा गया है। एक सेकंड रुक जाओ बस, इसको साफ कर लेते हैं हम, फिर हम करते हैं इस क्वेश्चन को भी। क्या कहा गया है, वन ट्वेंटी, कहाँ गया क्वेश्चन, ठीक है, वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी को एज it is लिख देते हैं, मल्टीप्लाइड बाय एट, वो भी हमने एज it is लिख दिया, minus twenty five divide by thirty six, ठीक है। उसके बाद कहा गया है प्लस सिक्स, ये किसके बराबर हो जाएगा ये आपको बताना है। अब यहाँ पे क्वेश्चन को फॉलो करते हैं। क्वेश्चन में क्या कहा गया है, कहा गया था कि जहां पर भी मल्टीप्लाई होगा वहां पर डिवाइड लगा दो, लिखा हुआ ना, plus represent minus, minus represent multiply, multiply represent divide divide, तो जहां पे भी मल्टीप्लाई होगा वहां पर हम डिवाइड लगा देंगे, ये हमने कर दिया।
उसके बाद क्या था, माइनस है ना, अब हम माइनस को देखते हैं। माइनस रिप्रेजेंट मल्टीप्लाई, जहाँ पे भी माइनस है वहाँ पे मल्टीप्लाई लगा दो, ठीक है। उसके बाद क्या कहा गया है, डिवाइड को ढूंढते हैं, डिवाइड रिप्रेजेंट प्लस, डिवाइड की जगह प्लस लगा दूंगा, ठीक है। प्लस की कोडिंग देखते हैं, प्लस रिप्रेजेंट माइनस, यहाँ पे माइनस लगा दूंगा। ये आपको सॉल्व करना है। पहले डिवाइड करें ना, डिवाइड करेंगे eight one twenty divide by eight, इसको ऐसे लिखेंगे ना, one twenty divide by eight कर लेंगे। एट को वन से मल्टीप्लाई करेंगे एट, फोर कैरी चल जाएगा फोर्टी, एट को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी, पे क्या बन जाएगा fifteen, fifteen into twenty five plus thirty six minus thirty, आपको ये सॉल्व करना है। अब पहले क्या करना पड़ेगा, पहले मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ना, फिफ्टीन को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे थ्री सेवेंटी फाइव आ जाएगा, थ्री सेवेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है। Three seventy five plus thirty six minus thirty, इसको सॉल्व कर लोगे तो थर्टी सिक्स माइनस थर्टी कितना बन जाएगा, ये सिक्स बन जाएगा ना। तो three seventy five plus six कितना हो जाएगा, थ्री एटी वन यहाँ पर आ जाएगा। और ऐसा तो कहीं पर है नहीं, एक सेकंड रुक जाओ। चलिए यहाँ पर एक मिस्टेक कर बैठे हम, यहाँ पे मिस्टेक हमने क्या कर दिया, यहाँ पे ये थर्टी सिक्स है ना, थर्टी सिक्स माइनस सिक्स है, तो थर्टी सिक्स था तो माइनस थर्टी लिख दिया है, तो यहाँ पे सिक्स करना पड़ेगा, थर्टी सिक्स माइनस सिक्स करेंगे थर्टी आ जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा अब फोर जीरो फाइव आ जाएगा। तो फोर जीरो फाइव आपको कहाँ पे देखने को मिल रहा है, फोर जीरो फाइव आपको बी ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं क्या कुछ और क्वेश्चन है यहाँ पर। यहाँ पर कुछ और क्वेश्चन तो नहीं है, चलो इतने क्वेश्चन फिलहाल हम रखते हैं। वीडियो बहुत बड़ी बन गया मुझे लग रहा है, हाँ वीडियो काफ़ी बड़ी बन गई है। यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कुछ टॉपिक्स आप और कवर कर सकते हो, जैसे ब्लड रिलेशन की बात करें, बुरा टॉपिक हालांकि मुझे दिखा नहीं सिलेबस में आपके ब्लड रिलेशन का टॉपिक, बट फिर भी अगर आप करना चाहते हो कर सकते हो। बट सबसे ज़्यादा ज़रूरी आपको क्या बोलना चाहूँगा मैं, डायरेक्शन वाले क्वेश्चन जितने प्रैक्टिस कर सकते हो कर लेना। कोडिंग डिकोडिंग की बात करें जितना प्रैक्टिस कर सकते हो कर लेना। नंबर सीरीज़ की बात करें जितना कर सकते हो कर लेना। उसके साथ साथ जो क्लासिफिकेशन है, ऑड वन आउट है या वेन डायग्राम वगैरह है, ये भी कवर कर लेना, अच्छे से कवर करना। इसलिए आपको मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि सिर्फ आज टॉपिक जो है ना, जिसकी सत्रह से अठारह वीडियोस बनी, आप सभी मत देखो, पहला पहला पार्ट देख लो, काफ़ी प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी। आठ वीडियोस देखने में कोई टाइम आपको नहीं लगेगा, आप एक दिन में भी देख सकते हो, हालांकि तीन से चार दिन का टाइम आपके पास है। और आज ही आप ये काम करना, इंग्लिश का जो आपको बोला ना आर्टिकल्स, वर्ब वाला सेक्शन और प्रीपोजिशन वाला सेक्शन, उसकी भी अच्छे से प्रैक्टिस कर लो, ताकि कल जब हम वीडियो लाएंगे आपके क्वेश्चंस पहले से आते होंगे। किसी भी तरह का डाउट होगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछना। Thank you, जय हिंद।